अगला क्वेश्चन है हमारा, why the, why the load is disconnected before the off load tap changing operation. कह रहा है कि ऑफ लोड टैप बदलने के ऑपरेशन से पहले लोड क्यों काट दिया जाता है। देखिए ये जो टैप स्विच जो होता है, जो टैप स्विच होता है उसका प्रयोग हम लोग करते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमारा जो ट्रांसफार्मर होता है, जब इस पर जब लोड ज़्यादा होगा, लोड जब बढ़ेगा तो इसका जो आउटपुट वोल्टेज है ये क्या होता है कि लोड जब बढ़ेगा तो धीरे-धीरे कम हो जाता है, धीरे-धीरे क्या होगा आपका, कम होगा। तो जब वोल्टेज ज़्यादा कम हो जाता है तो फिर आउटपुट वोल्टेज का मान बढ़ाने के लिए, ठीक है, इसकी वाइंडिंग जो होता है, वाइंडिंग इसमें एक तीनों वाइंडिंग से टैपिंग निकाल के और एक टैपिंग स्विच जुड़ा हुआ रहता है। क्या जुड़ा हुआ रहता है? Tapping switch. इस टैपिंग स्विच की सहायता से हम क्या करते हैं कि ट्रांसफार्मर का जो आउटपुट वोल्टेज है उसको घटाते या बढ़ाते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि जब घटाना है या बढ़ाना है उस समय कह रहा है कि लोड बंद क्यों कर दिया जाता है। देखिए जब मान लीजिए कि ज़्यादा वोल्टेज है और ज़्यादा करंट है, उस समय अगर यहाँ पर टैपिंग स्विच को हम बदलते हैं, यहाँ से यहाँ करते हैं, तो उस समय अधिक वोल्टेज और करंट के कारण क्या है कि यहाँ पर अधिक स्पार्किंग उत्पन्न होगा। जब मान लीजिए कि जो दो तार जुड़ा हुआ है ये अगर हम इसको हटाते हैं या जोड़ते हैं तो उस समय क्या होता है कि बहुत सारा, बहुत ज़्यादा मात्रा में स्पार्किंग होता है, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पर अधिक करंट है तो ज़्यादा स्पार्किंग होगा, तो उस स्पार्किंग से बचने के लिए हम क्या करते हैं कि पहले लोड जो होता है ना, लोड उसको ऑफ कर दिया जाता है, लोड को ऑफ कर दिया जाता है, फिर टैप स्विच से वोल्टेज का मान बढ़ा के, मतलब टैपिंग स्विच का मान बढ़ा के फिर से लोड को ऑन किया जाता है, ठीक है। तो वही कह रहा है, तो वही कह रहा है कि उदासीन बिंदु से टैपिंग को भी संयोजित करने के लिए, तो न्यूट्रल में तो जोड़ा ही नहीं जाता है। डाइवर्टर के चलते हुए संपर्क को विसंयोजित, विसंयोजित का मतलब है डिस्कनेक्ट करने के लिए नहीं, वाइंडिंग के लिए एक विद्युत अलगाव प्रदान करने के लिए नहीं, संपर्क बिंदुओं पर भारी स्पार्किंग से बचने के लिए। वही है कि to avoid heavy sparking at the contact point, कि जो कॉन्टेक्ट पॉइंट होता है वहाँ पर हेवी स्पार्किंग, बहुत ज़्यादा मात्रा में स्पार्किंग होगा, हेवी स्पार्किंग, उससे बचने के लिए हम क्या करते हैं कि टैप स्विच को बदलने से पहले लोड को काट दिया जाता है, यानी कि लोड को ऑफ कर दिया जाता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what is the What is the name of the part in power transformer, कि पावर ट्रांसफार्मर में इस भाग का क्या नाम है। तो ये जो भाग होता है ये, इसको हम क्या कहते हैं? टैप चेंजर नहीं, टैप चेंजर नहीं होता है, टैप चेंजर गोल रहता है छोटा सा और इसमें घुमाने वाला दिया हुआ रहता है, ठीक है। ब्रीदर, ब्रीदर जो होता है उसमें सिलिका जेल भरा हुआ रहता है और ब्रीदर आपका ऐसे रहेगा जो कंजर्वेटर से जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। एक वीडियो हम बनाए हैं इससे पहले, देख लीजिएगा उसमें, ठीक है। बुचोल्ज रिले, तो देखिए ये जो है बुचोल्ज रिले ही है ये, क्यों? क्योंकि देखिए बुचोल्ज रिले में दो फ्लॉट स्विच होता है, तो ये यहाँ पर दो फ्लॉट स्विच है, एक ये और एक ये, ये ऊपर वाला और एक नीचे वाला, ठीक है। इसमें तेल भी भरा हुआ रहता है, ठीक है। तो ये बुचोल्ज रिले है, बुचोल्ज रिले हमारा ऑप्शन नंबर सी सही है कि ये जो फिगर दिया हुआ है ये किसका फिगर है? बुचोल्ज रिले का फिगर है, ठीक है। और ये बुचोल्ज रिले है। आपका अगला ऑप्शन दे रहा है कि एक्सप्लोजन वेंट, तो एक्सप्लोजन वेंट जब भी हो रहता है तो वो ऐसे घुमा हुआ रहता है और यहाँ पर एक जाली लगा हुआ रहता है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि which condition is absolutely essential for parallel operation of two transformer, कि दो ट्रांसफार्मर को, दो ट्रांसफार्मर जैसे है पैरेलल में जोड़ने के लिए कौन सा जो मतलब कि बिल्कुल आवश्यक स्थिति है। शीतलन का प्रकार, तो देखिए कूलिंग से कोई मतलब नहीं रहता, भार की प्रकृति से भी कोई मतलब नहीं रहता है। कला अनुक्रम फेज सीक्वेंस सबसे ज़्यादा जरूरी रहता है। देखिए दो ट्रांसफार्मर को अगर जोड़ना है पैरेलल में तो सबसे ज़्यादा जरूरी होता है फेज अनुक्रम, यानी कि लोड सीक्वेंस, ये लोड बोल रहे हैं फेज सीक्वेंस, कला अनुक्रम फेज सीक्वेंस, कि आर जो है, आर वायर, आर जो है फेज वो दूसरे ट्रांसफार्मर के आर से ही जुटेगा और वाई जो है दूसरे ट्रांसफार्मर के वाई से ही जुटेगा और बी जो है दूसरे ट्रांसफार्मर के बी से ही जुटेगा, ठीक है। तो आर आर से, वाई वाई से और बी बी से ही जुटेगा, तो इसे हम क्या कहते हैं? फेज अनुक्रम, फेज सीक्वेंस। तो दो ट्रांसफार्मर जो है उसको पैरेलल में जोड़ने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होता है फेज अनुक्रम, कि यहाँ पर अगर आर को वाई से या आर को बी से जोड़िएगा तो शॉर्ट सर्किट हो सकता है, या वाई को आर से जोड़ दीजिए या वाई को बी से जोड़ दीजिए, तो उस अवस्था में क्या होगा, जैसे ही फेज यहाँ पर आप बदलिएगा आपको शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो वही फेज अनुक्रम जो होता है सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। फेज सीक्वेंस में आपका ट्रांसफार्मर जुड़ा हुआ रहना चाहिए, फेज सीक्वेंस सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। याद रखिएगा दो ट्रांसफार्मर को समानांतर में जोड़ने के लिए सबसे आवश्यक जो स्थिति है वो है फेज अनुक्रम।
अगला क्वेश्चन है कि which construction technique is use to reduce copper loss in large transformer. Large transformer, large मतलब बड़ा, कि बड़े ट्रांसफार्मर में तांबे के नुकसान को कम करने के लिए किस निर्माण तकनीक का उपयोग किया जाता है। तो जैसे मान लीजिए जो बड़ा बड़ा ट्रांसफार्मर है उसमें तांबा का जो कॉपर लॉस है उसको कम करने के लिए क्या किया जाता है, ठीक है। तो कॉपर लॉस को कम करने के लिए क्या किया जाता है कि यूज किया जाता है चरणबद्ध कोर व्यवस्था का उपयोग किया जाता है, यानी कि यूज स्टेपेड कोर अरेंजमेंट, यानी कि कोर जो है आपका पतला पतला लेमिनेटेड करके तो जोड़ा ही जाता है। स्टेपेड मतलब होता है कि बीच बीच में, जैसे कि आपका जो कोर है, कोर के मध्य में बीच में दो कोर के बीच में हम माइका भर देते हैं। माइका भरने से क्या होता है कि कोर जो है कम गर्म होगा। जब कोर गम, कम गर्म होगा तो इस पर लपेटा गया जो वाइंडिंग है वो भी कम गर्म होगा। जितना कम तार गर्म होगा उतना ही आपका कॉपर लॉस का मान कम रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि what is the name of transformer, इस ट्रांसफार्मर का क्या नाम है, ठीक है। तो ये जो आप ट्रांसफार्मर देख रहे हैं इसमें क्या होता है कि ये पीवीसी का बेलनाकार पाइप रहता है और इसी के ऊपर तीन वाइंडिंग आर वाई बी का थ्री फेज का तीनों वाइंडिंग किया हुआ रहता है। इसमें कोई भी हम लोहा या आयरन जो होता है, सिलिकॉन स्टील का कोर होता है, वो प्रयोग इसमें नहीं किया हुआ है। ये ऐसे ही सिलेंडर रहता है, पाइप रहता है, ठीक है। तो ये जो ट्रांसफार्मर होता है, ये आप जो ट्रांसफार्मर देख रहे हैं इसे हम कहते हैं एयर कोर ट्रांसफार्मर। क्या कहते हैं? एयर कोर ट्रांसफार्मर, ठीक है। एयर कोर यानी कि हवा, इसका कोर क्या है? हवा। इस ट्रांसफार्मर का जो कोर है वो क्या है? हवा। तो आयरन कोर ट्रांसफार्मर नहीं है, वायु कोर ट्रांसफार्मर यही है। तो ये जो आप ट्रांसफार्मर देख रहे हैं ये क्या है? एयर कोर है, एयर कोर ट्रांसफार्मर है, वायु कोर ट्रांसफार्मर है, ठीक है। फेराइट कोर नहीं है, ना ही रिंग कोर है, ये वायु कोर ट्रांसफार्मर है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि which transformer is use to measure high voltage installation, कि उच्च वोल्टेज प्रतिष्ठानों को मापने के लिए किस ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। देखिए जहां भी आपको उच्च कर, ये वोल्टेज मापना होगा, उच्च वोल्टेज अगर मापना है तो वहां पर हम किसका प्रयोग करेंगे? पोटेंशियल ट्रांसफार्मर पीटी का। किसका प्रयोग करेंगे? पीटी का।
ठीक है, पीटी एक स्टेप डाउन प्रकार का ट्रांसफार्मर होता है, स्टेप डाउन। जहाँ पर उच्च करंट मापना होगा वहाँ पर हम सीटी का प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो ये दो चीज़ याद रखिएगा, ऐसा क्वेश्चन कभी भी आएगा तो देखते ही बन जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया विभव ट्रांसफार्मर। ठीक है, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर। अगला क्वेश्चन है कि how does the moisture is controlled in breather, यानी कि breather fitted on power transformer, कि पावर ट्रांसफार्मर पर लगे हुए ब्रीदर में नमी को कैसे नियंत्रित किया जाता है। ठीक है, तो जो ब्रीदर होता है, तो जो ब्रीदर होता है, जैसे आप ये जो ट्रांसफार्मर देख रहे हैं, ठीक है, ये जो ट्रांसफार्मर है इसमें आपका ये कंजर्वेटर है और कंजर्वेटर से ही पाइप से ये क्या जुड़ा हुआ है आपका ब्रीदर, ये जो भाग है ये ब्रीदर है। ठीक है, तो ब्रीदर में ये अभी गुलाबी हो गया है, ये सिलिका जेल है। ठीक है, सिलिका जेल है, ये अभी गुलाबी हो गया है। ठीक है, ये सिलिका जेल, तो ये जब नमी सोख लेता है तो गुलाबी हो जाता है, और जब ये अच्छा होता है, ड्राई होता है, शुष्क होता है, तो इसका कलर होता है नीला। ठीक है, तो ये ब्रीदर होता है। ठीक है, तो वही कह रहा है कि पावर ट्रांसफार्मर पर लगे हुए ब्रीदर में नमी को कैसे नियंत्रित किया जाता है। तो नमी सोखने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, सिलिका जेल का प्रयोग करते हैं, सिलिका जेल का प्रयोग करते हैं। ठीक है, ट्रांसफार्मर तेल का प्रयोग नहीं करते हैं, ना ही सोडियम क्लोराइड, ना ही अमोनिया क्लोराइड। हम किसका प्रयोग करते हैं, सिलिका जेल का। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि which power loss is assessed by open circuit test on transformer, कि ओपन सर्किट टेस्ट से ट्रांसफार्मर पर ओपन सर्किट परीक्षण द्वारा किस शक्ति हानि का आकलन किया जाता है। तो देखिए, ओपन का मतलब होता है सीधा आपका आयरन लॉस, और वही अगर शॉर्ट सर्किट है तो सीधा कॉपर लॉस, याद रखिएगा। तो कोर लॉस यहाँ पर ऑप्शन में जैसे दे रहा है भंवर धारा हानि, एडी करंट लॉस। तो देखिए भंवर धारा हानि के लिए हम क्या करते हैं, ये लेमिनेटेड कोर का प्रयोग करते हैं, यानी कि पतला पतला, जितना पतला कोर आप प्रयोग करिएगा, जितना पतला कोर प्रयोग करिएगा उतना ही आपका एडी करंट लॉस कम होता है। ठीक है, और उसके बाद है ताम्र हानि। तो ताम्र हानि को हम लोग निकालने के लिए शॉर्ट सर्किट टेस्ट करते हैं, यहाँ पर ओपन सर्किट दे रहा है। तो देखिए आयरन लॉस को कोर लॉस भी कहा जाता है, आयरन लॉस को कोर लॉस भी कहा जाता है। ठीक है, तो ओपन सर्किट टेस्ट द्वारा हम क्या ज्ञात करते हैं, कोर लॉस यानी कि आयरन लॉस का मान हम निकालते हैं। तो कोर लॉस जो होता है आपका ओपन सर्किट टेस्ट द्वारा ज्ञात किया जाता है। और देखिए हिस्टेरेसिस जो होता है, हिस्टेरेसिस हानि, इस हिस्टेरेसिस हानि को कम करने के लिए हम निम्न हिस्टेरेसिस वाला जो पदार्थ होता है, जो धातु होता है, उसका प्रयोग करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि which determine, determined by the crackle test of transformer oil, कि ट्रांसफार्मर के तेल के क्रैकल टेस्ट से किसका निर्धारण किया जाता है। देखिए ट्रांसफार्मर जो ऑयल होता है, जो तेल होता है, तो ट्रांसफार्मर में डालने से पहले इसकी जांच किया जाता है। क्या क्या जांच किया जाता है? नमी जांच किया जाता है कि इसमें नमी की मात्रा कितना है, है कि नहीं है। उसके बाद इसकी डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ भी मापा जाता है। तो क्रैकल टेस्ट हो, एक टेस्ट होता है, ठीक है। क्रैकल टेस्ट की सहायता से क्या किया जाता है कि नमी को मापा जा, ए, नमी को मापा जाता है, निर्धारण किया जाता है। देखिए क्या किया जाता है क्रैकल टेस्ट में कि एक स्टील का ऐसा नली होता है, ठीक है, नली हो गया। अब इस नली को क्या किया जाता है कि गर्म किया जाता है, ये गर्म किया जाएगा। फिर गर्म जब हो जाएगा तो इसमें तेल डाला जाता है, जो ट्रांसफार्मर ऑयल होता है वो तेल डाला जाता है। तो जब आप देखते हैं कि कोई तेल है, अगर उसमें नमी होगा, पानी होगा, तो वो चट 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 चटकने की आवाज़ होता है। तो अगर तेल डालने पर चटकता है, आवाज़ करता है, तो इसका मतलब उसमें नमी है। अगर नहीं चटकता है तो उसमें नमी नहीं है। तो क्रैकल टेस्ट से ऐसे ही जांच किया जाता है, ठीक है। तो क्रैकल टेस्ट से क्या किया जाता है कि ट्रांसफार्मर ऑयल के मॉइस्चर यानी कि नमी की जांच की जाती है। क्या किया जाता है? नमी की जांच की जाती है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि which material is use to make core of power transformer, कि पावर ट्रांसफार्मर का कोर बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। देखिए पावर ट्रांसफार्मर जो होता है उसका जो कोर होता है अच्छा क्वालिटी का बनाया जाता है। तो अच्छा क्वालिटी का जो कोर होता है वो होता है कोल्ड रोलेड ग्रेन ओरिएंटेड, ठीक है, कोल्ड रोलेड ग्रेन ओरिएंटेड। तो ये जो होता है अच्छे क्वालिटी का कोर होता है जिसका प्रयोग पावर का मतलब होता है बड़ा बड़ा ट्रांसफार्मर, तो पावर ट्रांसफार्मर में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा कर रहा है कि what is the name of transformer, what is the name of transformer, transformer का क्या नाम है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो है ये कौन सा ट्रांसफार्मर है, ठीक है, तो ये कौन सा ट्रांसफार्मर है। तो इसमें देखिए प्राइमरी वाइंडिंग है और एक सेकेंडरी वाइंडिंग है, ठीक है। तो प्राइमरी वाइंडिंग अलग है और सेकेंडरी वाइंडिंग अलग है। तो जब भी प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग अलग अलग किया जाता है, ये प्राइमरी हो गया और ये सेकेंडरी हो गया, तो जब दोनों अलग अलग हो जाएगा तो ये कौन सा ट्रांसफार्मर हो जाता है, कोर टाइप ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो जब प्राइमरी और सेकेंडरी अलग अलग होगा तो कोर टाइप ट्रांसफार्मर, और वही जब आपका प्राइमरी और सेकेंडरी, पहले प्राइमरी फिर उसी के ऊपर सेकेंडरी, यानी कि दोनों वाइंडिंग एक के ऊपर एक है तो वो सेल टाइप ट्रांसफार्मर हो जाता है, ठीक है। अगर ऑटो ट्रांसफार्मर की बात जहां आती है तो ऑटो ट्रांसफार्मर जो होता है उसमें केवल एक ही वाइंडिंग होता है, तो ऑटो ट्रांसफार्मर आपका ऐसा रहता है, ठीक है।
ऑटो ट्रांसफार्मर आपका ऐसा रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है कि what is the purpose of providing explosion vent, explosion vent in a power transformer, कि पावर ट्रांसफार्मर में विस्फोट वेंट प्रदान करने का क्या उद्देश्य है। तो विस्फोट वेंट का मतलब हो जाता है एक्सप्लोजन वेंट। क्या हो जाता है? Explosion, explosion vent, V E V E N T, ठीक है। तो एक्सप्लोजन वेंट क्या होता है अभी आपको हम दिखा देते हैं। देखिए जैसे ये एक ट्रांसफार्मर है, पावर ट्रांसफार्मर है, ये कूलिंग पाइप है, इसका कूलिंग ट्यूब है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो आपको दिखाई दे रहा है यही है एक्सप्लोजन वेंट, एक्सप्लोजन वेंट। और इसमें आप देख सकते हैं कि ये छिद्र छिद्र जैसा दिया हुआ है। क्या है? छिद्र छिद्र जैसा दिया हुआ है। तो छिद्र देने का मतलब हुआ कि ये जो होता है ये छिद्र, यहाँ पर एक जाली लगा हुआ रहता है, अंदर से, अंदर से एक जाली लगा हुआ रहता है। जब तेल का टेम्परेचर इतना ज़्यादा हो जाए, यानी कि जो ट्रांसफार्मर का टैंक है इसके अंदर इतना ज़्यादा दबाव हो जाए कि टैंक फट जाए, तो उससे बचने के लिए क्या किया जाता है कि यहाँ पर ये एक्सप्लोजन वेंट देख सकते हैं, यहाँ पर ये, ये मेन टैंक से ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो जब टैंक में पूरा दबाव हो जाएगा तो यहाँ से ये गैस ऊपर उठेगा और यहाँ से जब दबाव ज़्यादा होगा तो यहाँ पर जो जाली होता है पतला होता है, तो ये जाली फट जाता है और इस छिद्र से गैस बाहर निकल जाता है और जो ट्रांसफार्मर का टैंक होता है वो फटने से बच जाता है, ठीक है। तो ये आप देख रहे हैं एक्सप्लोजन वेंट है ये, ठीक है। ये एक्सप्लोजन वेंट हो गया और ये कंजर्वेटर है और यहाँ पर ये ऑयल इंडिकेटर मीटर है, मतलब इस कंजर्वेटर में या टैंक ये तेल कितना है ये दर्शाता है, ठीक है, तेल की मात्रा को दर्शाता है, ठीक है। तो वही हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि ट्रांसफार्मर में एक्सप्लोजन वेंट हम क्यों प्रयोग करते हैं, ठीक है। हीट रिलीज रिलीजियन रिलीजिंग रिलीजिंग होगा यहाँ पर, ठीक है, उष्मा छोड़ने के लिए, एयर रिलीजिंग हवा छोड़ने के लिए। देखिए हवा छोड़ने के लिए हम ब्रीदर का प्रयोग करते हैं, प्रेशर रिलीजिंग। तो देखिए हमारा ऑप्शन नंबर सी सही है, क्या कि एक्सप्लोजन वेंट का हम क्यों प्रयोग करते हैं, आपका प्रेशर रिलीज करने के लिए, दबाव बाहर निकालने के लिए। यानी कि जो टैंक है, टैंक पर जब ज़्यादा दबाव होगा तो ये एक्सप्लोजन वेंट से जो इसका दबाव है वो बाहर निकल जाए और ये टैंक हमारा फटने से बच जाए। तो प्रेशर दबाव छोड़ने के लिए हम एक्सप्लोजन वेंट का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि what is the function of Buchholz relay.
Power power transfer in power transformer की बिजली ट्रांसफार्मर में बुचोल्ज रिले का क्या कार्य है? तो बुचोल्ज रिले बहुत बार हम लोग पढ़ चुके हैं, उसका क्या काम है कि ओवरलोड या शॉर्ट सर्किट जब होगा ट्रांसफार्मर में तो वो सुरक्षा देता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही होगा कि protection from both overloading and short circuit, अतिभार और लघु पथन दोनों के सुरक्षा के लिए हम क्या करता है, बुचोल्ज रिले काम करता है, ठीक है। उच्च तापमान से सुरक्षा, उसके लिए आपका एक्सप्लोजन वैन वेंट होता है, या जैसे कि उसमें तेल प्रयोग करते हैं नमी, ये ठंडा रखने के लिए, तेल में न प्रवेश करने वाले नमी, तो इसके लिए हम एक सिलिका जेल का प्रयोग करते हैं ये ब्रीदर से, ठीक है। टैंक में दबाव के लिए एक्सप्लोजन वेंट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो जो बुचोल्ज रिले है वो ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट से सुरक्षा प्रदान करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वाई प्राइमरी और पोटेंशियल ऑफ, या ऑफ होगा, potential transformer is found with thin wire and large number of turn, कि क्यों विभव ट्रांसफार्मर का प्राथमिक पतली तार और बड़ी संख्या में घुमाव के साथ कुंडलित किया जाता है। देखिए पोटेंस जब भी आपको ज़्यादा वोल्टेज यानी कि ज़्यादा वोल्टेज तरफ जो वाइंडिंग होगा वो पतला तार का अधिक टर्न होगा, पतला तार का अधिक टर्न होगा। क्यों? उच्च इम्पीडेंस उत्पन्न करने के लिए। देखिए जितना पतला तार होगा उसके उतना ही रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जब पतला पतला तार होता है तो यहाँ पर चूंकि ये चुंबकीय परिपथ है तो यहाँ पर इम्पीडेंस उत्पन्न होगा, इम्पीडेंस यानी कि जेड चुंबकीय परिपथ का रेजिस्टेंस जेड उत्पन्न होगा, ठीक है। तो वही कह रहा है क्यों प्रयोग किया है, तो उच्च प्रेरण देने के लिए, टू ऑफर हाई इंडक्टेंस, अच्छा to obtain required voltage ratio, आवश्यक वोल्टेज अनुपात प्राप्त करने के लिए, प्राथमिक धारा को विनिमय करने के लिए। तो देखिए जो हम लोग पतला तार और ज़्यादा टर्न प्रयोग करते हैं तो वो हम प्रयोग करते हैं टू ऑफर हाई इंडक्टेंस, उच्च प्रेरण देने के लिए। जब यहाँ पर पतला तार ज़्यादा टर्न होगा तो ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा, ज़्यादा इम्पीडेंस होगा, तो उस समय ज़्यादा ही इंडक्टेंस का उत्पन्न होता है। जितना ज़्यादा इंडक्टेंस होगा उतना ही आपका वोल्टेज का मान रहेगा, ठीक है। तो ज़्यादा वोल्टेज है तो पतला तार और अधिक टर्न रहेगा, ठीक है। तो पतला तार और अधिक टर्न क्यों किया जाता है कि इंडक्टेंस ज़्यादा उत्पन्न करने के लिए, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि why distribution transformer are normally connected as primary in delta and secondary in star. यानी कि जो डिस्ट्रीब्यूशन, देखिए डिस्ट्रीब्यूशन transformer किसको कहा जाता है? डिस्ट्रीब्यूशन transformer उसे कहा जाता है जिसकी सहायता से, जिससे सप्लाई यानी कि विद्युत ऊर्जा को बांटा जाता है। तो वो जो होता है 11 के वी बाई 440 वोल्ट जो होता है, जो हमारे गांव में होता है, उसको हम डिस्ट्रीब्यूशन डी टी आर कहा जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन transformer डी टी आर कहा जाता है कि ये क्या करता है, डी टी आर 11 वोल्ट की सप्लाई को 440 में बदलता है और इससे 3 फेज सप्लाई और एक न्यूट्रल की सप्लाई आर वाई बी और एक न्यूट्रल की सप्लाई मिलता है। तो वही कह रहा है कि जो ये transformer होता है इसका जो प्राइमरी है वो डेल्टा में और सेकेंडरी जो है वो स्टार में क्यों जोड़ा जाता है, सेकेंडरी स्टार में क्यों जोड़ा जाता है, ठीक है। तो क्यों जोड़ा जाता है तो हम ऑप्शन देख लेते हैं। कह रहा है कि प्राइमरी डेल्टा में और सेकेंडरी स्टार में क्यों जोड़ा जाता है। देखिए जहाँ पर आपको 3 फेज है, क्योंकि गांव में केवल क्या आता है हमारा 11,000 का 3 फेज वायर आता है, तो जब 3 फेज वायर केवल है, 3 फेज की ही सप्लाई है, तो डेल्टा कनेक्शन करेंगे। अगर हमें न्यूट्रल की ज़रूरत है तब स्टार कनेक्शन करेंगे, ठीक है। तो गांव में हमें क्या है कि घर में तो 220 वोल्ट की सप्लाई जाता है, तो वहाँ पर 220 वोल्ट की सप्लाई का मतलब हुआ एक फेज वायर और एक न्यूट्रल, एक फेज और एक न्यूट्रल, ठीक है। तो जब न्यूट्रल की ज़रूरत है आपको तो सेकेंडरी में तो स्टार वाइंड ये स्टार कनेक्शन करना पड़ेगा। तो वही कह रहा है टू अवॉइड ओवरलोडिंग नहीं, टू मेंटेन कांस्टेंट वोल्टेज निरंतर वोल्टेज बनाए रखने के लिए नहीं। अगला ऑप्शन है कि transformer को नुकसान को, transformer के नुकसान को कम करने के लिए नहीं। To easy distribution of three phase wire, three phase four wire system, कि थ्री कला चार तार अस, के आसान वितरण के लिए। तो देखिए जो गांव में ये डी टी आर जो होता है, अभी बताए हैं कि इससे 4 वायर निकलता है, 3 फेज और एक न्यूट्रल, 3 फेज और एक न्यूट्रल, ठीक है। तो ये 3 फेज और 4 वायर, 4 वायर क्यों हो गया, एक न्यूट्रल हो गया, ठीक है। तो हमें न्यूट्रल की ज़रूरत होता है, इसलिए सेकेंडरी डेल्टा में, और प्राइमरी में चूंकि न्यूट्रल नहीं होता है इसलिए हम प्राइमरी क्या करते हैं, डेल्टा में। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि which type of transformer is induced and ideal to winding transformer.
कि आदर्श दो वाइंडिंग ट्रांसफार्मर में किस प्रकार का ईएमएफ प्रेरित होता है। तो देखिए जब दो वाइंडिंग हो गया, दो वाइंडिंग हो रहा है तो दो वाइंडिंग को हम इसमें ईएमएफ जो उत्पन्न हो रहा है कैसे, तो म्यूचुअल से, म्यूचुअल इंडक्शन यानी कि अन्योन्य प्रेरण। जब एक वाइंडिंग में स्वयं ईएमएफ उत्पन्न होगा तो वहां पर हो जाएगा सेल्फ इंडक्शन और यहाँ पर म्यूचुअल इंडक्शन, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए अन्योन्य प्रेरित ईएमएफ म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ, ठीक है। स्वयं जो होता है ये ऑटो ट्रांसफार्मर में होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि how to determine copper loss in a transformer. तो देखिए कॉपर लॉस का मान निकालने के लिए हमेशा short circuit test. Option A कर रहा है आवेग परीक्षण, अनुपात परीक्षण, अनुपात ये लघु परिपथ परीक्षण यानी कि शॉर्ट सर्किट टेस्ट, ये गलत हो गया है, ठीक है। तो शॉर्ट सर्किट टेस्ट यानी कि ऑप्शन नंबर सी लघु परिपथ परीक्षण। अगला क्वेश्चन है कि why ferrite core transformer is use in radio radio receiver. कि फेराइट कोर ट्रांसफार्मर का उपयोग रेडियो रिसीवर में क्यों किया जाता है। देखिए फेराइट कोर का प्रयोग रेडियो रिसीवर के ट्रांसफार्मर में किया जाता है। रेडियो रिसीवर ये फेराइट जो होता है ये हल्का होता है और उच्च फ्रीक्वेंसी पर, उच्च आवृत्ति पर ज़्यादा आपका जो किलो हर्ट्ज या मेगा हर्ट्ज में फ्रीक्वेंसी होता है M H, M H Z, K H Z में, वहाँ पर हम फेराइट कोर का प्रयोग करते हैं। क्यों? तो रिड्यूस इलेक्ट्रिक इंटरफेरेंस, विद्युत व्यतिकरण को कम करने के लिए। अगला है कि what is the advantage of stepped core arrangement in larger transformer. कि बड़े ट्रांसफार्मर में चरणबद्ध कोर व्यवस्था का क्या फायदा है। तो देखिए चरणबद्ध कोर व्यवस्था से क्या होता है कि वाइंडिंग में जो होता है, वाइंडिंग में तांबा की जरूरत कम पड़ता है। तांबे के उपयोग को कम करने के लिए स्टेपेड कोर का प्रयोग किया जाता है। और वही जब लेमिनेटेड कोर हो जाएगा तो वहाँ पर एडी करंट का मान यानी कि आयरन लॉस का मान कम करने के लिए। क्वेश्चन है कि why the why the core of current transformer is having low reactance and low core losses. Correct, देखिए करंट ट्रांसफार्मर जो होता है सीटी करंट ट्रांसफार्मर, उसको कहीं कहीं वर्तमान ट्रांसफार्मर भी दे देता है, नहीं तो इसको कहीं धारा ट्रांसफार्मर, धारा ट्रांसफार्मर भी आपको कहीं कहीं दे देगा। धारा करंट ट्रांसफार्मर मतलब धारा ट्रांसफार्मर, और कहीं कहीं क्वेश्चन में वर्तमान ट्रांसफार्मर भी दे देता है, ठीक। तो ये ध्यान में रखिएगा कि वर्त करंट का मतलब यहाँ पर ये करंट ट्रांसफार्मर का मतलब ही है यहाँ पर वर्तमान ट्रांसफार्मर, कहीं कहीं धारा ट्रांसफार्मर भी देता है। तो कह रहा है कि वर्तमान ट्रांसफार्मर का कोर कम प्रतिघात और कम कोर हानि वाला क्यों रखा जाता है।
तो कर, ऑप्शन ए कह रहा है कि निरंतर निर्गत बनाए रखने के लिए नहीं, बोझ को कम करने के लिए नहीं, पढ़ने में त्रुटि को कम करने के लिए। देखिए हम सीटी यानी कि करंट ट्रांसफार्मर का क्यों प्रयोग करते हैं कि जो अधिक मान का जो हमारा करंट होता है, अधिक मान का जो करंट होता है, धारा होता है, उसको जैसे मान लीजिए कि एक हज़ार एम्पियर का करंट है, एक हज़ार एम्पियर का करंट है और मेरे पास पचास एम्पियर का ही ये एम्पियर मीटर है, तो हम कैसे मापेंगे? तो वहाँ पर हम इस सीटी ट्रांसफार्मर की सहायता से एक हज़ार एम्पियर के करंट को हम क्या कर सकते हैं, ये सीटी की सहायता से पचास एम्पियर वाले हम एम्पियर मीटर से माप सकते हैं। देखिए जो सीटी होता है उसका जैसे अनुपात होता है, जैसे सौ अनुपात एक या मान लीजिए कि दो सौ अनुपात एक या मान लीजिए कि एक हज़ार अनुपात पाँच हो जाता है या सौ अनुपात पाँच। कहने का मतलब है कि अगर सी आपका एम्पियर मीटर एक बता रहा है तो वो सौ एम्पियर को एक एम्पियर बता रहा है, तो इसलिए उसको सौ अनुपात एक यानी कि सौ एम्पियर को वो एक एम्पियर दर्शाएगा। अगर दो सौ अनुपात एक है तो दो सौ एम्पियर को वो एक एम्पियर दर्शाएगा। एक हज़ार अनुपात पाँच है तो एक हज़ार एम्पियर को वो पाँच एम्पियर दर्शाएगा। सौ अनुपात कहीं कहीं पाँच होता है तो वो सौ एम्पियर को पाँच एम्पियर दर्शा रहा है, ठीक है। तो ये सीटी का जो होता है रेशियो होता है, सीटी रेशियो होता है, आवश्यकता अनुसार सीटी रेशियो बदला जाता है या प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो वही कह रहा है कि पढ़ने में त्रुटि को कम करने के लिए, देखिए जब हम मान लीजिए कि एम्पियर मीटर की सहायता से हम करंट मापेंगे, उस समय एक्यूरेट मतलब कि एकदम सही सही मान हमें पता चलना चाहिए, एक्यूरेट मान हमको पता चलना चाहिए। तो वही हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा कि हम जो वर्तमान यानी कि करंट ट्रांसफार्मर होता है उसमें कम कोर प्रतिघात और कम कोर लॉस वाला जो कोर होता है वो प्रयोग करते हैं। अच्छा, ये जो करंट ट्रांसफार्मर होता है उसका जो कोर होता है, ऐसे तो ज़्यादातर गोल रहता है कोर, ठीक है। तो ये कोर जो हम लोग प्रयोग करते हैं वो अच्छा क्वालिटी का करते हैं। तो क्यों? तो रीडिंग लेने में आसानी होता है और त्रुटि मतलब कि एरर जो होता है वो बहुत ही कम होता है, यानी कि सही सही आपको रीडिंग मिलेगा। अगला क्वेश्चन है कि how the error in reading of a potential transformer can be reduce, यानी कि विभव ट्रांसफार्मर को पढ़ने में त्रुटि को कैसे कम किया जा सकता है।
कैसे कम किया जा सकता है, कम करना है, ठीक है। जैसे देखिए अभी हम सीटी पर थे, अभी हमारा है पीटी। पीटी मतलब होता है पोटेंशियल ट्रांसफार्मर। जैसे हम लोग करंट माप रहे थे, उच्च करंट को माप रहे थे, वहीं पर अगर मान लीजिए कि हमारे पास ग्यारह हज़ार वोल्ट की सप्लाई है और उसका वोल्टेज हमें मापना है, ठीक है, तो वहाँ पर हम पीटी की सहायता से क्या करते हैं, करंट को मापते हैं। याद रखिएगा जो सीटी होता है, जो सीटी होता है वो आपका स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। सीटी जो होता है स्टेप अप होता है और जो पीटी होता है वो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है। सीटी जो होता है वो स्टेप अप होता है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर है, और जो पीटी है वो क्या है, आपका स्टेप डाउन है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है। कैसे, तो देख आप जानते हैं कि जो सीटी होता है, जैसे कि आपका जो सीटी होता है उसके प्राइमरी में एक से दो टर्न और सेकेंडरी में अधिक टर्न रहता है सीटी के। तो जब प्राइमरी में कम टर्न और सेकेंडरी में अधिक टर्न है तो ये क्या हो गया, स्टेप अप ट्रांसफार्मर हो गया, स्टेप अप हो गया। वही जब आप पीटी देखिएगा, पीटी, तो पीटी में क्या होता है कि प्राइमरी में ज़्यादा टर्न, क्यों, क्योंकि ज़्यादा वोल्टेज से उसको जोड़ना है प्राइमरी को, तो इसमें प्राइमरी में आपका ज़्यादा टर्न और सेकेंडरी में आपका कम टर्न रहता है, ठीक है। तो ये स्टेप डाउन हो गया, ये डाउन हो गया। तो करंट ट्रांसफार्मर स्टेप अप प्रकार का और पोटेंशियल ट्रांसफार्मर यानी कि पीटी ट्रांसफार्मर जो होता है वो आपका स्टेप डाउन ट्रांस, ये डाउन ट्रांसफार्मर हो गया, ठीक है। याद रखिएगा सीटी अप और पीटी डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो वही कह रहा है कि जैसे हम मान लीजिए कि पीटी की सहायता से हम अगर वोल्टेज माप रहे हैं और उस समय एरर दिखा रहा है, एरर का मतलब हो गया कि जैसे वोल्टेज जो बता रहा है सही सही नहीं बता रहा है, ठीक है, गलत वोल्टेज बता रहा है, तो उसको कम करने के लिए हम क्या करेंगे, ठीक है। तो कह रहा है ऑप्शन पटलित कोर का उपयोग करके, लंबा चुंबकीय पथ प्रदान करके, उच्च प्रवाह घनत्व सामग्री का उपयोग करके, अच्छा गुणवत्ता वाली कोर, यहाँ पर कोर होगा, अच्छी गुणवत्ता वाली कोर सामग्री प्रदान करके। तो देखिए जैसे सीटी जो होता है, सीटी में भी आपको सेम वही दिक्कत होता है कि जो सीटी या पीटी ट्रांसफार्मर होता है, सीटी हो या पीटी हो, उसका अगर हमें रीडिंग सही लेना है, रीडिंग आपको सही चाहिए, अगर एक्यूरेट रीडिंग चाहिए, तो जो उसका कोर है सीटी या पीटी का, वो आपको कम कोर हानि वाला, कम इम्पीडेंस उत्पन्न करने वाला आपको चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी सही होगा कि अगर पीटी या सीटी, सीटी या पीटी दोनों में से किसी से भी अगर सही रीडिंग लेना है गुड क्वालिटी का, तो अच्छी गुणवत्ता वाली कोर सामग्री प्रदान करना पड़ेगा, यानी कि अच्छी ये गुणवत्ता वाला कोर जो है वो लगाना पड़ेगा। जैसे कि अच्छा लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए इम्पीडेंस, यहाँ पर एक शब्द आ रहा है इम्पीडेंस। इम्पीडेंस को हम जेड से सूचित करते हैं, याद रखिएगा, इम्पीडेंस जेड से सूचित किया जाता है। देखिए जैसे आपका विद्युत सर्किट में रेजिस्टेंस होता है, विद्युत सर्किट में रेजिस्टेंस होता है, वैसे ही चुंबकीय सर्किट में इम्पीडेंस होता है। क्या होता है? इम्पीडेंस होता है, और इसे जेड से सूचित किया जाता है, ठीक है। तो जिसका इम्पीडेंस यानी कि रेजिस्टेंस, चुंबक के प्रति रेजिस्टेंस कम होगा, वो वो अगर धातु हम प्रयोग करते हैं तो पीटी हमारा अच्छा क्या करेगा, आपका रीडिंग दर्शाएगा, ठीक है।